हेलो फ्रेंड्स, मैं rubina gori आपका स्वागत करती हूँ आपकी अपनी चैनल में। फ्रेंड्स, सभी लोगों का सपना होता है उनका अपना घर, और घर खरीदते समय ज़्यादातर लोग उत्तरमुखी या फिर पूर्वमुखी घर पसंद करते हैं, क्योंकि अक्सर आपने सुना होगा कि लोग कहते हैं कि दक्षिणमुखी घर खरीदना सही नहीं होता। ऐसा प्लॉट भी लोग नहीं खरीदते जिसमें दक्षिणमुखी मकान बनाना पड़े। लोग दक्षिणमुखी मकान को अशुभ मानते हैं और मानते हैं कि इस घर में रहने वाले लोग कोई ना कोई मुश्किल से परेशान रहते हैं। उनके घर में संपत्ति और धन की भी कमी होती है, कंगालियत उनका पीछा नहीं छोड़ती। पर आप क्या कहते हैं, यह सही है या फिर गलत? दक्षिणमुखी प्लॉट में रहने वाले लोग वाकई गरीब होते हैं? यह प्लॉट वाकई ही अशुभ होता है? अगर आपके पास भी अगर दक्षिणमुखी प्लॉट है तो फिर क्या करें? कोई उपाय है जिससे आपको यह समस्या परेशान ना करे? तो यह जानने के लिए, ऐसे ही प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए आप हमारा वीडियो पूरा देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलती रहे। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते हैं कि दक्षिण दिशा का स्वामी मंगल है, वहां पर उसका प्रभाव रहता है और साथ में राहु, केतु और यम का भी वहां पर प्रभाव रहता है। इसलिए लोग दक्षिण दिशा में main gate बनवाने से डरते हैं और कहते हैं कि दक्षिण दिशा में main gate बनवाना सही नहीं होता, पर यह गलत है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास दक्षिण दिशा में प्लॉट है और आप दक्षिण मुखी main gate बनवाना चाहते हैं तो कुछ नियमों का पालन करके आप वह बना सकते हैं जो vastu के अनुसार होगा। उसके लिए आपको अपने प्लॉट की दक्षिण साइड को नापना है और उसके एक समान नौ हिस्से करने हैं। उसमें आपको ईस्ट साइड से गिनते हुए जो चौथा भाग आए उसमें आप main gate बनवा सकते हैं। और अगर आपके पास पहले से ही दक्षिण दिशा में मकान बना हुआ है तो उसकी भी आप साउथ साइड नाप लें और उसके एक समान नौ हिस्से कीजिए। उसमें से चौथे भाग में अगर आपके घर का main gate है तो फिर आपके घर में कोई vastudosh आपको परेशान नहीं कर रहा है।
लेकिन अगर आपके घर में नौ हिस्से करने के बाद जो हिस्सा चौथा हिस्सा होता है उसमें gate नहीं समा सकता, वो बहुत ही छोटा हो, तो आप उसमें तीसरा हिस्सा शामिल कर लीजिए। आप तीसरे और चौथे इन दोनों हिस्सों में main gate बनवा सकते हैं, जो vastu के अनुसार बिल्कुल सही होगा। दूसरी बात, ऐसा कहा जाता है कि दक्षिण दिशा में रहने वाले लोग गरीब हो जाते हैं और उनकी समस्याएं अक्सर बढ़ती ही जाती है, लेकिन यह गलत है। अगर आपका प्लॉट दक्षिण दिशा में है और उसका main gate vastu के अनुसार है तो आपको लाभ ही होगा, नुकसान नहीं होगा। अगर आप देखेंगे तो दक्षिण दिशा में रहने वाले लोग अन्य दिशाओं में रहने वाले लोगों से ज़्यादा धनिक होते हैं। तो यह बात भी गलत है कि दक्षिण दिशा में रहने वाले लोग दरिद्र होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपका मकान पहले से बना हुआ है और उसका main gate तीसरे और चौथे भाग के अलावा किसी और स्थान पर बना है तो यह निश्चित ही vastudosh है। उसका हम क्या उपाय कर सकते हैं यह हम आगे जानेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ महत्वपूर्ण बातें जानना जरूरी है, तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा। दक्षिण दिशा की ओर दक्षिण ध्रुव होता है तो वह महत्वपूर्ण दिशा है। घर में सारी नेगेटिविटी वहीं से आती है और साथ में साहस, हिम्मत और प्रतिष्ठा के लिए रिस्क लेने की जरूरत भी वहीं से आती है। अतः हमें उस दिशा का ध्यान रखना है। अगर आपके घर में दक्षिण दिशा में खिड़कियां है तो उसे ज़्यादातर बंद ही रखें। अगर वह खिड़की में कांच लगा है तो उस पर आप भारी पर्दे लगा दें। आपको दक्षिण दिशा में से हवा और प्रकाश घर में नहीं आने देने हैं। इसके लिए आप घर की दूसरी खिड़कियों का उपयोग करें। आपको दक्षिण भाग भारी रखने की भी ज़रूरत है। आप वहां पर कंस्ट्रक्शन ज़्यादा करवाएं। प्लॉट में खाली जगह आप ईशान, पूर्व और उत्तर की ओर रखें। आपको दक्षिण दिशा में जीवित व्यक्ति की फोटो नहीं लगानी है। और अगर आपके प्लॉट में दक्षिण भाग खाली है तो वहां पर आप घर से भी ऊंचे पेड़ लगाइए। अगर आप फ्लैट में रहते हैं तो यह चिंता की बात है और अगर ग्राउंड फ्लोर पर रहते हैं तो फिर कोई बात नहीं। अब बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट की। अगर आपने daxin mukhi makan बनाया है और उसका main gate तीसरे या चौथे भाग में नहीं आ रहा है तो यह बेशक बहुत ही बड़ा vastudosh है।
उसके निवारण के लिए आपको आपके घर का main gate अगर पहले या फिर दूसरे भाग में आता है तो आपको gate के ऊपर अपने इष्ट देव की फोटो लगानी है और साथ में बांसुरी भी लगानी है। लेकिन याद रहे, बांसुरी का बजाने वाला सिरा नीचे की ओर आए उस तरह लगाए। अगर आपके घर का main gate पांचवें से लेकर नौवें भाग में है तो भी आपको अपने दरवाजे पर अपने इष्ट देव की फोटो और साथ में अपने धर्म का प्रतीक लगाना है, जैसे कि स्वस्तिक वगैरह। उससे आपके घर का vastudosh धीरे-धीरे दूर हो जाएगा और आप सुखी और समृद्ध भी हो जाएंगे, जो हमारा मकसद है। तो फ्रेंड्स, अगर आप vastu के बारे में और कोई जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। और अगर आप vastu के रिलेटेड कोई चीज़ें मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जहां से आप खरीद सकते हैं। हमसे जुड़े रहिएगा और हमारे इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then stay happy, take care and bye bye.